प्रांस की डेसॉल्ट अवियेशन अब सूपर राफेल F5 बनाने जा रही है ये वो विमान है जो अमेरिका के F30 को चिधेतोर पर चुनौती देगा सूपर राफेल स्टिल तक्नीक से लैस होगा और हाइपरसोनिक मिसाइलों को भी फायर कर सकता है इस विमान के साथ लॉयल विंग मैन फाइटर ड्रोन को भी इंटेग्रेट करने का प्लान है सेल्फ डिफेंस सिस्टम के साथ जॉइंट जैमिंग डेडार से लैस राफेल F5 अपने लिए युद्ध के मैदान में एक प्रोटेक्टिव वाल भी बना सकता है ऐसे में दुश्मन की एर डिफेंस मिसाइलें इस ललाकव विमान के आस पास भी नहीं आएंगी कहा जा रहा है कि इस विमान के आने के बाद ये सीधे तोर पर अमेरिका के एफ 35 को चुनौती दे सकता है फ्रांसेशी डिफेंस वेबसाइट मेटा डिफेंस के अनुशार सूपर राफेल जिसे राफेल F5 भी कहा जा रहा है ये एक नया लडाक विमान है जिसे डशौल्ट डेवलप कर रहा है इस विमान में खास तरह का Air Combat System है जो कई सिस्टमों के सिस्टम्स पर अधारिध है और ये लडाकवी विमान ना सिर्फ कई तरह के खुबियों से लैस है बलकि इसमें खास तरह की टेक्नलोजी का भी प्रियोग होगा आपको बतार दे कि फ्रांस लंबे समय से यूरोप के Next Generation Fighter Jet प्रोग्राम का हिस्ता रहा है इस प्रोग्राम में फंड को लेकर खुचतान के बाद फ्रांस ने खुद को विमान को बनाने से ज़्यादा फोकस किया है फ्रांसेसी सेना को उमीद है कि उसे जल्द ही अमेरिकी F-30 से भी बहतर रडाक विमान मिल सकता है जो की राफेल F-5 होगा जिसे सूपर राफेल भी लोग कह रहे हैं राफेल F-5 को स्कैल्ब स्टॉर्ण शैडो कूज मिसाइलों और एम 49 एक्सोसाइर्स के बजाए नई फ्रांको बिटिश मिसाइलों या फ्यूचर कूज मिसाइलों और फ्यूचर एंटी शिप मिसाइलों को तैनात करने की योजना है ये फ्यूचरिस्टिक मिसाइले स्टिल्स टक्नीक से लैस होने के रावा हाइपरसोनिक स्पीड से उडान भर सकती है ये राफेल को और अधिक दूरी पर मार करने की शम्ता देती है इन मिसाइलों को मौझुदा वक्त में किसी भी एर डिफरेंस सिस्टम से रोका जाना नामुम्किन जैसा है राफेल एफ भी टैलियोस डिजाइन पॉड और रेको एंजी टोही पॉड की शम्ताओं को मर्ज करकने वाले पॉड से लैस होगा इसमें टैलियोस पॉड को राफेल एफ फॉर के साथ इंटिग्रेट के जाएगा इसी के साथ फ्रांस पुर योजना बना चुका है कि अब उसे अमेरकी एफ 35 का कार्ट निकालना है ऐसे में फ्रांस इस अपने अगले पीड़ी के फाइटर जनरेशन पर काम कर रहा है कहा जा रहा है कि ये पांचवा नहीं बलकि छटे जनरेशन का होगा लेकिन इसकी खूबियां पांचवो जनरेशन की है ऐसा एक्सपर्ट बताते हैं कहा जा रहा है कि सुपर राफेल के आने से सिक्स जनरेशन के फाइटर जेट्स की दस तक अब शुरू हो जाएगी बुरो रिपोर्ट भारत तक बुरो जाएगी